A goal without a plan is just a wish. This line given by Anton inspire करती हमें कि अगर अपने गोल को अचीव करना है तो planning बहुत important है और अगर आप बिना plan के चल रहे हैं तो वो एक ख्वाहिश की तरह ही रह जाएगा So hello everyone and welcome to Kate Academy and Advait Education, myself Shashank Chandakar and आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि planning किती important है किसी भी competitive exam के लिए यार आपने आज पास तो building का construction होते हुए कई बार देखा ही होगा आईए देखते हैं कि इसका step क्या होता है building construction होने का सबसे पहले एक builder आता है वो एक जगा land लेता है उस land को select करता है वो land basically उसका project location होता है फिर उसके बाद वो क्या करता है उस land के लिए एक designer खोशता है वो उपने land का एक blueprint बनवाता है कि क्या चीज कहां पे रहेगा उसका porch कहां पे रहेगा उसका garden कहां पे रहेगा उसके rooms कहां पे रहेंगे तो पूरा designing करके एक designer उनको उस land का plan करता है फिर आगे फिर जब एक बाद designing हो जाती है तो फिर वो builder वहाँ पे construction चालू करता है फिर construction के बाद क्या होता है building basically means वहाँ पे building बन गई आपकी तो यह होते है building construction किस्ट है students वैसी ही कुछ हमारा exam का preparation भी है जो project है हमारे लिए वो हमारा exam है यहाँ पर design जो है वो हमारी planning है जैसे builder ने blueprint बनवाया एक designer से कि क्या चीज कहां पर होनी चीए हमें भी अपने exam का पूरा planning होना चीए कि कित्ता time बचा है हमारे exam के लिए कित्ते topics बचे हुए है revision के लिए कित्ता time बचा है तो हर चीज एक planned mode से यहाँ पर से आगे बढ़नी चीए अगर planning सही है तब जाकि जो आपका construction part है वहाँ पर आपके होता है basically exam का preparation फिर आता है build तो build basically होता है आपका result so students अगर पूरे process में देखा जाए तो आपका exam का preparation बीना planning के हो नहीं सकता so students अपनी planning स्टार्ट कीजिए क्योंकि students a goal without a plan is just a wish thank you so much